नमस्कार, मैं हूं नारायण शर्मा और आप देख रहे हैं AINS News 24 channel. अब खबरें विस्तार से।
छत्तीसगढ़ के Bilaspur में आवास न्याय सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसमें वायनाड के सांसद Rahulgandhi ने शिरकत की। सुबह Raipur एयरपोर्ट से सड़क मार्ग द्वारा Rahulgandhi Bilaspur पहुंचे। इस दौरान उनके साथ मुख्यमंत्री और प्रदेश प्रभारी भी थीं। Bilaspur पहुंचने के बाद Rahulgandhi ने राज्य सरकार की करोड़ों की योजनाओं का भूमि पूजन, शिलान्यास व लोकार्पण किया। इस दौरान Rahulgandhi ने ग्रामीण आवास न्याय योजना की प्रथम किस्त की राशि 47,090 हितग्राहियों को हस्तांतरित की। इस मौके पर लगभग 118 करोड़ रुपए की राशि ट्रांसफर की गई।
तो जोरदार तालियों के साथ ग्रामीण आवास न्याय योजना का शुभारंभ। तो राशि अंतरण हो रहा है, जोरदार तालियां। 118 करोड़ की राशि स्वीकृत, बहुत बहुत बधाइयां।
आवास न्याय सम्मेलन को संबोधित करते हुए सांसद Rahulgandhi ने कहा कि आवासहीनों के लिए केंद्र सरकार से मिलने वाली राशि अप्राप्त है। बावजूद इसके छत्तीसगढ़ सरकार ने अपना धर्म निभाते हुए आवासहीनों को आवास के लिए करोड़ों रुपए उपलब्ध कराए। Rahulgandhi ने कहा कि राज्य सरकार के बार बार निवेदन के बावजूद केंद्र सरकार ने अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाई।
जो हिंदुस्तान की सरकार की जिम्मेदारी है उसमें अभी हिंदुस्तान की सरकार ने जो छत्तीसगढ़ को पैसा देना था वो नहीं दिया है और 7 लाख लोगों को जो आवास दिल्ली की सरकार के पैसे से मिलना था वो नहीं मिला। उनके लिए भी आज छत्तीसगढ़ की सरकार पैसा दे रही है। बहुत बार छत्तीसगढ़ की सरकार ने दिल्ली की सरकार से रिक्वेस्ट किया, आपकी जो जिम्मेदारी है उसे आप पूरा कीजिए, मगर दिल्ली की सरकार अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाती है।
आज तकरीबन 1200 करोड़ रुपए रिमोट कंट्रोल से आपके खाते में गया है और अगले 5 साल के अंदर छत्तीसगढ़ की सरकार 9,500 रुपए, 500 करोड़ रुपए ऐसे रिमोट कंट्रोल से आपके खातों में डालने जा रही है।
Bilaspur में आयोजित हुए आवास न्याय सम्मेलन में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने कहा कि आवास योजना Congress सरकार कभी बंद नहीं करेगी, भले ही केंद्र सरकार की मदद न मिले। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि केंद्र सरकार ने 2021 में होने वाली जनगणना नहीं कराई, क्योंकि आवास योजना के हितग्राही बढ़ जाते, लेकिन हमारी सरकार ने राज्य में सामाजिक सर्वे करवाया। अभी जो राशि आवंटित हुई है वो 2011 की जनगणना के आधार पर हुई है। इसका कारण भी केंद्र की सरकार है।
प्रधानमंत्री आवास में आधा पैसा केंद्र देथे, आधा राज्य देथे। नहीं तो पहली कतका आवत रही से 100%, फिर 85-15, आज 60-40। भारतीय जनता पार्टी के संगवारी मन खूब हल्ला करिस, आवास योजना बंद हो गए, आवास योजना बंद हो गए। आवास योजना Congress पार्टी कबू बंद नहीं करे, भारतीय जनता पार्टी वाला मन बंद कर दे। जनगणना होए नहीं है, 2021 में होना रही थी जनगणना, जनगणना नहीं होए, आर्थिक सर्वेक्षण नहीं होए। अभी जब का आवास मिला थे 7 लाख मल्ला, वो कौन आधार पे? 2011 के जनगणना के आधार पे। अभी Rahulgandhi जी बटन दबाई से और सब जतका भी हितग्राही है तेकर खाता में पैसा पहुंचे के शुरू हो गए। मैं पूछत रहे सुब्रत साहू जी ले कतका जन के खाता में पैसा पहुंचे, तो कहा अतरी से अभी 1 लाख आदमी मन के खाता में पैसा पहुंच गए।
छत्तीसगढ़ भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष Arunsav ने कहा कि Congress भारतीय जनता पार्टी की परिवर्तन यात्रा से घबराकर भरोसा यात्रा निकाल रही है। साव ने कहा कि परिवर्तन यात्रा को अभूतपूर्व सफलता मिल रही है, जगह जगह ऐतिहासिक स्वागत हो रहा है, लोग स्वफूर्त इस यात्रा से जुड़ रहे हैं, इसलिए Congress आनन फानन में भरोसा यात्रा निकाल रही है, लेकिन Congress ने जनता का विश्वास खो दिया है।
देखिए, छत्तीसगढ़ की जनता ने तो अपनी यात्रा तय कर ली है भारतीय जनता पार्टी के साथ जाने का, और इसलिए भारतीय जनता पार्टी के परिवर्तन यात्रा से घबराकर Congress पार्टी को भरोसे का यात्रा निकालना पड़ रहा है, क्योंकि छत्तीसगढ़ की जनता का भरोसा Congress से, भूपेश बघेल की सरकार से टूट गई है।
राजधानी Raipur के गणेश पंडालों में श्रद्धालुओं की भीड़ अब उमड़ने लगी है। Raipur वैसे भी भगवान गणेश की भिन्न भिन्न प्रतिमाओं और झांकियों के लिए जाना जाता है। इस वर्ष भी वर्षों पुरानी गणेशोत्सव समितियों ने नए नए अंदाज में भगवान गणेश की प्रतिमाओं को स्थापित किया है। Raipur शहर में इस बार कालीबाड़ी चौक में Chandrayaan 3 की झांकी विशेष आकर्षण का केंद्र है। साथ ही गुड़िहारी पड़ाव में भी आकर्षक झांकी लोगों को आकर्षित कर रही है। भारतीय जनता पार्टी की राज्यसभा सांसद SarojPandey ने Congress की ग्रामीण आवास योजना को चुनावी झुनझुना कहा। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री आवास योजना के 16 लाख आवासों के लिए मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने राज्यांश नहीं दिया, जिसके चलते लाखों लोग आवासहीन रह गए। और अब जब महीने भर में आचार संहिता लगने वाली है, तब आवास योजना प्रारंभ कर जनता को गुमराह करने का काम किया जा रहा है।
मुख्यमंत्री आवास योजना इन्हें लागू करने की जरूरत क्यों पड़ी? वो इसलिए पड़ी कि जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी ने जनता के हक की लड़ाई सड़कों पर लड़ने की शुरुआत करी और इस लड़ाई में जब वो सफल होने लगी, जनता साथ जुड़ने लगी, तो जिस प्रकार छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हर विषयों पर झूठ बोलते हैं, आज उन्होंने एक नया झूठ फिर से परोसा और आज उन्होंने मुख्यमंत्री आवास योजना की घोषणा करी और मोहब्बत की दुकान में नफरत का सामान बांटने का जिन्होंने शुरुआत की है, वो नेता जो भारत की राजनीति को बहुत कम समझते हैं, सीख रहे हैं, फैंसी ड्रेस प्रतियोगिताओं में भाग लेते हैं, उनको यहाँ पर बुलाकर फिर से उन्होंने शुरुआत कराया।
छत्तीसगढ़ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता केदारनाथ गुप्ता ने कहा कि Rahulgandhi की आंखें बंद हैं, तभी उन्हें Congress शासित राज्यों में हो रहे अपराध, भ्रष्टाचार और घोटाले नजर नहीं आते। गुप्ता ने कहा कि Rahulgandhi को तो परिवर्तन की लहर भी दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि जनता ने मन बना लिया है कि छत्तीसगढ़ में सरकार बदलना है और मध्य प्रदेश में मामा को फिर से लाना है।
राहुल जी, आप छत्तीसगढ़ आए थे, छत्तीसगढ़ को शायद बंद आंखों से आपने देखा है। यहाँ पर जो महादेव सट्टा ऐप है, जो एक सामाजिक बुराई है, घर घर तक पहुंच गया है और उसमें मुख्यमंत्री सचिवालय के तार जुड़ रहे हैं, गैंग रैप हो रहा है बच्चियों के साथ, महिलाओं के साथ। अभी तो एएसपी ऑफिस, पुलिस के ऑफिस के नीचे 2 दिन तक के गैंग रेप होता रहा एक नाबालिग बच्ची के साथ, हत्याएं हो रही है, चाकूपुर हो गया और भ्रष्टाचार के तो छत्तीसगढ़ में कई आयाम और नए रिकॉर्ड स्थापित हो गए। कोयला घोटाला, चावल घोटाला, शराब घोटाला, अरे कितने घोटाले, मैं कहूं डीएमएफ का घोटाला, उसके बावजूद आपकी बंद आंखें ये मान रही है कि छत्तीसगढ़ में फिर से आएंगे। तो यही शायद आंखें आपकी राजस्थान में और मध्य प्रदेश में भी बंद रही होगी और खुली आंख से देखेंगे ना तो आपको परिवर्तन की लहर छत्तीसगढ़ में दिखाई देगी, राजस्थान में दिखाई देगी और मध्य प्रदेश में वही कमल का झंडा फहराता मिलेगा। ये अत्याचारी और भ्रष्टाचारी सरकार को बदलना है और मामा की सरकार को फिर से लाना है। राहुल जी, आंखें खोल कर देखिए।
ये थे आज के प्रमुख समाचार। आप देख रहे थे हमारा लोकप्रिय YouTube channel AINS News 24। अब हमें इजाज़त दीजिए कल तक। रोजाना की ताज़ा खबरों के लिए आप देखते रहिए हमारे लोकप्रिय YouTube channel AINS News 24 को। हमारे YouTube channel को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।